अमेरिका के राष्टपती ने जब एक स्कूल में कुछ बच्चों की मौध हो गई थी तो वो तुरंद देश के सामने आए और उन्होंने अपनी बात रखी अपना अफ्सोस जाहिर किया हमारे प्रधानमंत्री जी आठ वर्षों में उनको हिम्मत नहीं हुई कि वो एक प्रेस कॉन्फरेंस करें सारा सनवाद एक तरफा है क्या यही लोक्षाही है क्या यही प्रजातंत्र है कि एक आदमी बोलेगा और एक 140 कड़ों लोग सोनेंगे यह हमारे देश में आज हो रहा है और इसके खिलाफ हमें लड़ना है आज यह चुनाओ जैसा मैंने आप से कहा यह आने के बाद कि यह एक पीपल्स मूव्मेंट बन गया है इसका नतीजा कुछ भी हो उसकी चिंता हमें नहीं है लेकिन मैं इतना आज की दिन कहना चाहता हूँ आप सबसे और सम्मानिय मुख्यमंत्री जी से कि यह लड़ाई जो है वे इस चुनाओ के बाद भी चलेगी हम लड़ते रहेंगे और मैं यह साफ शब्दों में आज कहना चाहता हूँ कि आपके आदर्निय हमारे आदर्निय मुख्यमंत्री ते लंगाना के जो हैं इनके साथ मिलकर हम लोग इस लड़ाई को लड़ेंगे पूरे देश में मैं इन से फिर मिलूंगा क्यों कभी हुआ यड़े से यहां तक आते आते हम लोग ने कुछ बातें की है कुछ और बातें आगे बढ़ानी हैं तो हम इन से फिर मिलेंगे फिर बात करेंगे कि इस लड़ाई को आगे कैसे बढ़ाया जाए इस देश को जरूरत है के सियार जैसे नेताओं को और मैं इसलिए इनकी इज़त मैं इसलिए इनकी इज़त नहीं करता हूं केवल कि इन्हों ने इस प्रदेश में चुनाओं में भारी बहुमत हासिल किया मैं इसलिए इनकी इज़त करता हूं कि ताकत मिलने के बाद इन्होंने इस प्रदेश को आगे बढ़ाने में इसको अग्रणी प्रदेश बनाने में बहुत कम समय में बहुत कुछ करके दिखाया है यह एक मिरिकल है तेलंगाना is a miracle today it's a miracle state और ये वही आदमी कर सकता है जिसके मन में जनता के प्रती समर्पन का भाव हो, जिसके मन में एक विजन हो और वो मौका अमलने पर उस विजन को धर्ती पर उतालने का काम करे. आपके मुख्यमंत्री KCR जी उसी प्रकार के व्यक्तित्व हैं, इसलिए ये जो लड़ाई हम लड़ाएं हैं, लोक्षाही की लड़ाई है, ये लड़ाई जैसे हमारते सेन ने कहा, कि देश को बरबाद होने से बचाने की लड़ाई है, ये लड़ाई आपके और आपके बच्चों के भविश्य की लड़ाई है, ये लड़ाई भारत के भविश्य की लड़ाई है. और आज इस थल से, इस शहर से, हम उस लड़ाई की शुरुवात कर रहे हैं केवल चुनाओ राष्ट्रपती का अपने आप में बहुत मायने नहीं रखता है कोई नो कोई चुन का राष्ट्रपती भवन जाएगा अक्सर पत्रकार हमसे पूछते हैं आप राष्ट्रपती भवन में जाएगे तो आपका प्रथम करतवे क्या होगा और मैं उनसे जोर देकर कहता हूँ कि मेरा प्रथम करतवे होगा इस देश के सन्विधान की रक्षा करना उसके मुल्यों की रक्षा करना इस देश की लोक्षाही की रक्षा करना प्रजातंद्र को बचा कर रखना यह चुनौती है कल ही न प्रधान मंत्री जी का भाशन है आपर लेकिन मुझे पुरा विश्वास है मैं आपसे आज कहके जाना चाहता हूँ जितने प्रश्न आद्रणिय मुख्य मंत्री जी ने पूछे है उसमें एक का भी जबाब वो नहीं देंगे वो इसलिए नहीं जबाब देखें कि उनके पाश जबाब है ही नहीं जबाब है ही नहीं जबाब है ही नहीं He has no reply and that's why he will not answer a single question which has been posed to him today by the Honorable Chief Minister देश का दुरभग्य है देश का दुरभग्य है कि यहां पर सनवाध ही खतम हो गया there is no dialogue there is no conversation taking place और जब डायलोग नहीं होगा तो consensus कहां से बनेगी मुझे आद है मैं उस लोकसभा का सदस्य था के सियार साब ही उसके सदस्य थे और मेरे मन में इनके प्रती जो इज़त है वो उस दिन से है जब अकेले अकेले लोकसभा में तेलंगाना अलग राज्य बनाने के लिए इनकी आवाज उठती थी और सचमुच में उस समें बहुत कबलों को ये भरोसा था कि जैसा मुख्यमंद्री जी ने स्वेम कहा कि एक दुबला पतला आदमी खड़ा हो जाए तो उसका सपना साकार हो जाएगा लेकिन इनों ने अपना सपना उस सपने को साकार किया और त्यलंगाना राज्य अलग प्रिथक राज्य बना और बात वहीं तक नहीं रुकी आज देश के अग्रणी राज्यों में त्यलंगाना की गिंती होती है तो सत्ता जो है स्टेट पावर स्टेट पावर आप चाहते हैं इसके लिए कि उससे आप लोगों की भलाई कर सके स्टेट पावर आप इसलिए नहीं चाहते हैं कि आपके पास जितनी ताकत है आपके पास जितनी एजिंसियां है उसका आप अपने राजनातिक प्रतिधंदियों के खिलाफ इस्तमाल करके दुरुप्योग करें उनका जैसा आज हम देख रहे हैं आज ही अखबार में हम लोगों ने पढ़ा 2004 का कोई अफेडेविट था शरत पवार साब का उनको नोटिस मिल गई इंकम टैक्स की इतना दुरुप्योग मैं आपसे कहना चाहता हूं मैं पाँच वर्षों तक अटल जी की सरकार में इस देश का वित्तमंत्री था एंफोर्स्मेंट डायरेक्टरेट एडी उस समय वित्तमंत्राले में हुआ करती थी मेरे दिमाग में दूर दूर तक ये बात नहीं आई कि हमारे जो विरोधी हैं राजनीत में उनके खिलाफ इसका दुरुप्योग किया जाए और जब मैंने पूछा किसी से कि भी कैसे कोई सरकार का मंत्री एजिंसी के प्रमुह को बुला के कहेगा कि उस आदमी के पीछे लग जाओ उसको पकड़ो उसको अप्पानित करो कैसे कहता है मुझे तो ये कहते हुए बहुत शर्म महसूत होती कि मैं बुला कर उनको कहता प्रमान हो या नहो उस वेक्ति को परेशान करना है वो मेरे मुआफिक नहीं है इसलिए तुम उसके पीछे पढ़ जाओ लेकिन आज ये प्रत्यक्ष देखने को मिल रहा है इतना दुरुपयोग जरकारी एजेंसियों का इसके पहले कभी नहीं हुआ है अब वो भी राजनीत के लिए तो इसलिए क्या हम चुपचाप देश को बरबाद होते देखेंगे क्या हमारा ये करतवे नहीं बनता हुए चुने हुए प्रतिनिधी के रूप में एक नागरी के रूप में कहम इसका विरोध करें और मुझे पुरा विश्वास आज हो गया यहां आने पर हैदरबाद और आप सब का उत्साह देखने के बाद किस देश में लोक्षाही को कोई हरा नहीं सकता है जब तक तेलंगाना है जब तक टियारेस है तब तक हमारे देश में प्रजातंत्र सुड़क्षे लेए आया था आपसे समर्थन मांगने के लिए मुझे पहले ही विश्वास दिलाया था जब मुख्यमंत्री जी से मेरी बात हुई थी और जब केटियार आ गए थे हमारे नामांकर में तो पुरा विश्वास हो गया कि हमें इस यहां का समर्थन मिलेगा लेकिन यहां आने के पहले और मैं इस बात को स्विकार करता हूँ क्योंकि कई जगे घूम के आ रहा हूँ मुझे अपने मन में यह विश्वास नहीं था विश्वास था कि बोट मिल जाएगा लेकिन यह विश्वास नहीं था कि इतना स्वागत होगा यह विश्वास नहीं था कि आज यहां से एक नए युद्ध की शुरुवात होगी और वो राष्टपती चुनाओ वो राष्टपती चुनाओ में खत्म नहीं होगी उसके आगे भी चलेगी और हम सब मिलकर उस लड़ाई को लड़ेंगे मुख्यमंत्री जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप सब मित्रों का धन्यवाद और आप सब को मेरी शुब कामनाए जय तेलंगाना और तेलंगाना है यह सब कर दो आपका में मिलकर्वाद पन्यवाद लाग़गाद फिर राष्ब का नहीं हो आपका लावी वे बहुत का नहीं हो पन्यमंत्यास कि वेवाद